नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने crazy tips medicine YouTube channel में। दोस्तों आज हम BTSC कैंडिडेट के लिए, उन कैंडिडेट के लिए जो अदर स्टेट से हैं, जो अदर स्टेट से बिलोंग करते हैं, उन कैंडिडेट के लिए बहुत बड़ी गुड न्यूज़ लेकर आए हैं दोस्तों। दोस्तों इस वीडियो में लास्ट तक बने रहिए, तभी आपको पूरी बातें समझ आएंगी और डिटेल में इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ BTSC कैंडिडेट के लिए क्यों फ़ायदेमंद है ये वीडियो। दोस्तों जैसे कि आप लोग BTSC स्टाफ नर्स के लिए बिहार में काउंसलिंग करा चुके हैं और अदर स्टेट के जितने भी स्टूडेंट हैं उन्होंने अपना काउंसलिंग भी करा चुका है और प्रोविजनल सर्टिफिकेट भी ले लिया है। तो दोस्तों ऐसे ही आप लोग के लिए एक और वैकेंसी आने वाली है बिहार सरकार के द्वारा, बहुत बम्पर भर्ती आने वाली है दोस्तों एएनएम और जीएनएम के लिए। तो दोस्तों जो जो अदर स्टेट के कैंडिडेट अपना काउंसलिंग करा चुके हैं, प्रोविजनल ले चुके हैं, तो उनके लिए बहुत बेनिफिट रहने वाला है दोस्तों, क्योंकि उनको दोबारा काउंसलिंग कराने की ज़रूरत नहीं है, प्रोविजनल लेने की ज़रूरत नहीं है। उसी मार्कशीट पे, उसी सर्टिफिकेट पे आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। इसको आप लोग के लिए बहुत बेनिफिट होगा। अप्लाई करने में क्या जाता है तो दोस्तों आइए स्टार्ट करते हैं। क्या क्या इस वैकेंसी के बारे में बताया गया तो यहाँ पे देख सकते हैं, ये मंगल पांडे द्वारा बताया गया है दोस्तों। यहाँ पे देख सकते हैं, जैसे कि दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं लिखा है कि स्वास्थ्य विभाग में बारह हज़ार छः सौ इक्कीस और पदों पर होगी नियुक्ति। ये नियुक्ति स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे द्वारा बताया जा रहा है। यहाँ पे देख सकते हैं, मंगल पांडे ने कहा कि सरकारी अस्पतालों में डॉक्टर, नर्स और अन्य कर्मियों की लगातार नियुक्ति की जा रही है। यानी कि मंगल पांडे जी का कहना ये है कि जो सरकारी अस्पताल है उसमें बिहार सरकार जो है कर्मचारियों की स्टाफ नर्स और डॉक्टर्स की लगातार नियुक्ति की जा रही है। और उन्होंने बताया कि राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के तहत इसी महीने में सामान्य डॉक्टर के 221, विशेष डॉक्टर के 400 और जीएनएम के 4000 और एनएम के 8000, यानी कि कुल जो टोटल पद हो रहे हैं बारह हज़ार छः सौ इक्कीस पदों के लिए विज्ञापन निकलने वाला है। यानी कि जल, जल्द ही आप लोग के बीच में वैकेंसी आने वाली है। टोटल जो स्टाफ नर्स की वैकेंसी रहने वाली है चार हज़ार और एनएम के लिए बहुत बड़ी वैकेंसी आने वाली है आठ हज़ार। ठीक है, यहाँ पे वैकेंसी आने वाली है इसी महीने तक। और दोस्तों आप लोग तैयार हो जाइए, BTSC कैंडिडेट जितने भी हैं, अदर स्टेट के स्टूडेंट जितने भी हैं, वो इसके लिए तैयार रहें, ज़रूर इस फॉर्म को अप्लाई करें, क्योंकि दोस्तों आप लोग ऑलरेडी बिहार में काउंसलिंग करा चुके हैं, अपना प्रोविजनल ले चुके हैं, तो आपको ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं होगी। आप लोग के लिए बहुत आसान हो जाएगा अप्लाई करने में। तो दोस्तों इस फॉर्म को ज़रूर अप्लाई करें। यदि ऑल इंडिया कैंडिडेट इसको अप्लाई कर सकता है तो ज़रूर इस फॉर्म को अप्लाई करें। अदर स्टेट के स्टूडेंट यहाँ पे देख सकते हैं बारह हज़ार पदों के लिए विज्ञापन निकलने वाला है, यानी नई नियुक्ति होने से मरीज मरीजों को और बेहतर सेवाएं मिलेगी। स्वास्थ्य मंत्री ने बताया कि बिहार में तीन साल में स्वास्थ्य विभाग में इक्कीस हज़ार पाँच सौ तीस नियुक्ति विभिन्न कोटि में हुई हैं। इसके साथ ही चार हज़ार डॉक्टर की नियुक्ति हुई है। यानी कि इनके कहने का मतलब है जो डॉक्टर्स की नियुक्ति हुई है वो टोटल चार हज़ार हुई हैं और स्टाफ नर्सेस की हुई हैं। जो दोस्तों अभी BTSC स्टाफ नर्स की जो नियुक्ति हो रही हैं, जो जिसमें other स्टेट स्टूडेंट को नहीं सेलेक्ट किया गया ज़्यादा मात्रा में, तो इस इसके बाद इन्होंने फिर एक और वैकेंसी निकाला हुआ जिसमें स्टाफ नर्स के लिए चार हज़ार है और एनएम के लिए आठ हज़ार है। तो आप लोग तैयार रहिए, इस फॉर्म को ज़रूर अप्लाई करिएगा। जहाँ तक मेरा कहना ये है कि जितने भी BTSC कैंडिडेट हैं, यानी कि जितने भी other स्टेट के स्टूडेंट हैं जो BTSC में अप्लाई किए थे, इस फॉर्म को ज़रूर अप्लाई करें, क्योंकि दोस्तों आपको आपके लिए बेनिफिट होने वाला है, क्योंकि आपको ज़्यादा परेशान नहीं होना पड़ेगा। आप इस फॉर्म को आसानी से अप्लाई कर सकते हो, क्योंकि दोस्तों जिनके पास प्रोविजनल नहीं है, जिनका जिनको अकाउंट जो अपना प्रोविज़न नहीं लिए, बिहार में काउंसलिंग नहीं कराए हैं, तो बिना काउंसलिंग कराए इस फॉर्म को नहीं अप्लाई कर सकते हैं। तो मेरा कहना ये है कि जो ऑलरेडी काउंसलिंग करा चुका है उनके लिए तो आसान है ही है इस फॉर्म को अप्लाई करने के लिए, तो इस फॉर्म को ज़रूर अप्लाई करें। तो आशा है कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। ये वीडियो अच्छा लगेगा तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा अपने फ्रेंडों के पास, और इस चैनल पर जो नए विजिट करें इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन के घंटे की दबा ले ताकि मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन पहुँच सके। सो थैंक यू दोस्तों।